आप लोगों को पता ही है कि इंडियन मार्केट में बाइक्स में इतना ज़्यादा कंपटीशन हो चुका है कि हमारे पास बहुत सारा ऑप्शन है। और जब हम कोई भी बाइक लेने वाले रहते हैं, लेने की सोचते हैं, तो भाई हमारे पास बहुत सारा कन्फ्यूज़न रहता है फिर कि हमें भाई कौन सी बाइक लेना चाहिए। और ऐसा ही कन्फ्यूज़न तब क्रिएट होता है जब हम बजाज की कोई बाइक लेते हैं, और खासकर आर एस टू हंड्रेड और एन एस टू हंड्रेड में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है कि हमें दोनों में कौन सी बाइक खरीदना चाहिए, हमारे लिए कौन सी बाइक ज़्यादा बेहतर है। सो दोस्तों आज के शुरू में Bajaj Pulsar R S two hundred and Bajaj Pulsar N S two hundred के बीच में कंपैरिजन करने वाले हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं R S two hundred versus N S two hundred. अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। सो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं N S two hundred versus R S two hundred. सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों बाइक के प्राइस के बारे में कि भैया दोनों ही बाइक में आपको कितना प्राइस डिफरेंसेस देखने को मिलता है। ऑब्वियसली बात है भाई हमारे लिए सबसे पहले प्राइस इंपॉर्टेंट रखता है। अगर हम कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है पहले बजट बनाएंगे, उसके बाद हम उस चीज़ को खरीदेंगे। तो प्राइस के बारे में जानना सबसे इंपॉर्टेंट रखता है। दोस्तों N S two hundred ex showroom price around one lakh forty thousand, एक लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास की एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात करें आर एस टू हंड्रेड के बारे में तो R S two hundred around one lakh seventy one thousand, एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपए के आसपास की एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, क्योंकि ऑन रोड प्राइस हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। दोस्तों ऑन रोड प्राइस में आपको बताना चाहूँगा कि बजाज की Pulsar N S two hundred one lakh seventy thousand, एक लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास की ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। और अगर बात करें दोस्तों अपनी आर एस टू हंड्रेड के बारे में तो R S two hundred two lakh three thousand rupees, दो लाख तीन हज़ार रुपए के आसपास की ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। यानी कि अगर आप आर एस टू हंड्रेड ले रहे हैं एन एस की जगह तो आपको यहाँ पे अराउंड थर्टी थ्री थाउजेंड यानी कि तीस से तैंतीस हज़ार रुपए के आसपास का ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो क्या तीस हज़ार रुपये देना आर एस में हमारे लिए वैल्यू फॉर मनी है, नहीं है? और दोनों बाइक में कितना डिफरेंसेस है? चलिए आगे बढ़ते हैं, सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे पता चल जाएगी। सो, सबसे पहले दोस्तों आप दोनों बाइक का डिज़ाइन देख पा रहे हैं। देखिए ध्यान रखिए, एक है नेकेड स्पोर्ट बाइक और एक है फेयरिंग स्पोर्ट बाइक। दोनों बाइक का जो सेगमेंट है वो काफ़ी अलग है। भाई एन एस टू हंड्रेड बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, आर एस टू हंड्रेड थोड़ी कम कंफर्टेबल है as compare to N S two hundred, क्योंकि आर एस टू हंड्रेड एक फेयरिंग स्पोर्ट बाइक है तो उसमें आप अप राइट नहीं करोगे, थोड़ा सा आपको फेयरिंग के मजे मिलेंगे। एन एस में एकदम अप राइट करोगे उसमें नेकेड के मजे मिलेंगे। लुकिंग वाइज अगर बात करें तो ऑब्वियसली बात है लुकिंग वाइज में आर एस टू हंड्रेड बहुत ज़्यादा बेटर लगती है as compare to N S two hundred. बाकी आप लोग बताइएगा कि आपको दोनों बाइक में कौन सी ज़्यादा बेहतर लगती है लुकिंग वाइज में।
दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में कि इंजन में दोनों बाइक में कोई डिफरेंसेस देखने को मिलता है या नहीं मिलता। देखिए एन एस टू हंड्रेड में liquid cool four stroke S O C four valve triple spark plug B S six compliant engine देखने को मिलता है। सेम इंजन आपको आर एस टू हंड्रेड में fuel injection system, triple spark plug, four valve two hundred C C D T S I F I engine आपको बाइक में देखने को मिलता है। तो पहली बात तो आप लोग जान लीजिए कि इंजन जो टाइप है वो दोनों बाइक का सेम इंजन टाइप आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों दोनों ही बाइक में one double nine point five C C का जो इंजन है वो यूज किया गया है। बात करें दोनों बाइक की maximum power and maximum torque के बारे में, आर एस टू हंड्रेड में ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव का पी एस पावर मिलता है जो कि nine thousand seven fifty R P M पे पावर जनरेट करता है। And N S two hundred में सेम आपको ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव के आसपास की पी एस पावर देखने को मिलती है। N S two hundred eighteen point seven के आसपास का न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है and R S two hundred भी एटीन पॉइंट सेवन के आसपास का न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है। मतलब अगर आप दोनों बाइक का इंजन प्लस मतलब दोनों बाइक का पावर देखेंगे तो दोनों बाइक में आपको same power and same same torque देखने को मिला है। ऑलमोस्ट आपको दोनों बाइक में सेम इंजन देखने को मिलता है, इंजन में दोनों बाइक में कोई फर्क नहीं है। बट एक बात है कि आर एस टू हंड्रेड एक फेयरिंग स्पोर्ट बाइक है तो उसको आपको उसको थोड़ा सा एडवांटेज मिलता है कि वो थोड़ी सी बेटर परफॉर्म कर पाती है क्योंकि वो विंड ब्लास्ट को अच्छी तरीके से झेल सकती है। दोनों bike B S six norm के साथ में आती है। दोनों बाइक में आपको वन नंबर ऑफ सिलेंडर देखने को मिलेगा। चैन ड्राइव दोनों ही बाइक में आता है। प्लस दोस्तों आपको बता दूं दोनों ही बाइक फोर वॉल्व इंजन के साथ में आती है। एक छोटा सा डिसएडवांटेज मिलेगा आपको कि दोनों ही बाइक में आप लोगों को बताना चाहूंगा कि स्लीपर क्लच नहीं आता। दोनों ही बाइक में आप लोगों को नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच देखने को मिलते हैं, जो कि मुझे लगता है कि बजाज वालों को अब अपग्रेड करना चाहिए। हालांकि क्लच बाइक का अच्छा है नो डाउट, लेकिन फिर भी ये लोगों को अपग्रेड करना चाहिए। बाकी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको अब आर एस टू हंड्रेड और एन एस टू हंड्रेड के किसके इंजन में ज़्यादा परफॉर्मेंस मिली और कौन सी इंजन आपके लिए ज़्यादा बेटर है। सो ये था दोस्तों दोनों बाइक का कंप्लीट इंजन कंपैरिजन। जैसे आप लोगों ने देखा कि दोनों बाइक ऑलमोस्ट सेम परफॉर्मेंस, मतलब इंजन तो आपको दोनों बाइक में ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको कोई फर्क देखने को नहीं मिलता। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों ही बाइक के माइलेज प्लस परफॉर्मेंस के बारे में कि माइलेज में कोई डिफरेंसेस देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखिए ऑब्वियस सी बात है भाई कि आर एस टू हंड्रेड और एन एस टू हंड्रेड में जो इंजन कैपेसिटी वो सेम यूज की गई है, तो कहीं ना कहीं ऑब्वियस सी बात है आपको माइलेज भी ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलेगा। जी हाँ, दोनों ही बाइक अराउंड थर्टी फाइव, जी हाँ पैंतीस के आसपास का जो माइलेज है दोनों ही बाइक निकाल कर देती है। और बात करें दोस्तों दोनों बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो R S two hundred top end थोड़ा अच्छा जाती है, one forty, one forty five तक इजीली चले जाती है। एन एस को अराउंड वन फोर्टी के आसपास की जाती है, उसके बाद विंड ब्लास्ट की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, वो भी वन फोर्टी के आसपास चली जाती है। लेकिन जीरो टू हंड्रेड में एन एस को लगभग ten point two eight second लगते हैं, आर एस को around nine point nine two second लगते हैं, तो थोड़ी सी आर एस जो है वो क्विक है। बात करते हैं दोस्तों अब दोनों बाइक के फ्रंट में आते हैं, दोनों बाइक की लाइट्स के बारे में बात करते हैं। देखिए एन एस टू हंड्रेड में आपको बताना चाहूंगा नॉर्मल सिंगल हेलोजन लाइट देखने को मिल जाता है मेन लाइट में।
लेकिन आर एस टू हंड्रेड में भैया प्रोजेक्टर लाइट देखने को मिलती है, डुअल प्रोजेक्टर लाइट वो भी। मतलब यहाँ पे अगर आप इलेक्ट्रिकल वाइज कंपेयर करोगे तो दोनों बाइक का कोई कंपैरिजन नहीं है। आर एस टू हंड्रेड की जो लाइट्स है वो बहुत ज़्यादा बेटर है as compare to N S two hundred. R S two hundred की लाइट से कोई कंपेरिजन नहीं है मेरे हिसाब से एन एस टू हंड्रेड का। आर एस टू हंड्रेड में L E D D R L light भी आपको देखने को मिलेगी, तो लाइटिंग वाइज सीधे सीधे विनर है आर एस टू हंड्रेड। दोनों ही बाइक में आपको टर्न सिग्नल लैम्प जो है बता दूं, एन एस में बल्ब आते हैं लेकिन आर एस में एल ई डी मिलते हैं। सस्पेंशन दोनों बाइक के सेम है, दोनों ही बाइक में आप लोगों को टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, काफी अच्छे सस्पेंशन है हालांकि दोनों। ब्रेकिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पे भी आपको एक मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। दोस्तों एन एस टू हंड्रेड में आपको single channel antilock braking system देखने को मिलता है। जी हाँ, एन एस टू हंड्रेड जो है वो single channel antilock braking system के साथ में आती है, लेकिन भैया R S two hundred dual channel antilock braking system के साथ में आती है। तो ये भी एक मेजर डिफरेंस आपको दोनों बाइक में मिलता है, जो कि मैं बहुत दिनों से चिल्ला रहा हूँ, गला फाड़ रहा हूँ कि भैया बजाज वालों को अपनी एन एस में डुअल चैनल एंटीलॉक देना चाहिए, बट इन्होंने अभी तक नहीं दिया। प्लेट साइज दोनों बाइक की सेम है तीन सौ एम एम की, और टायर साइज भी दोनों बाइक में आपको सेम हंड्रेड एटी के जो टायर है वो देखने को मिल जाता है। दोस्तों रियर में आए तो रियर में दोनों बाइक की प्लेट साइज दो सौ तीस एम एम की है और टायर साइज भी वन थर्टी सेवेंटी के आसपास की टायर साइज आपको दोनों ही में रियर में देखने को मिल जाती है, और दोनों ही बाइक में रियर में नाइट्रो मोनोशॉक एब्जॉर्बर देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं दोनों बाइक की डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों ग्राउंड क्लियरेंस है एन एस टू हंड्रेड की थोड़ी सी ज्यादा है, वो एक सौ अड़सठ एम एम की है, और आर एस की थोड़ी सी कम एक सौ सत्तावन एम एम की है। एन एस टू हंड्रेड की सीट हाइट अराउंड आठ सौ पाँच एम एम के आसपास की है और आर एस टू हंड्रेड की अराउंड आठ सौ दस एम एम के आसपास की आपको देखने को मिल जाएगी। ऑब्वियसली बात है दोस्तों आर एस की जो सीट हाइट है वो थोड़ी सी ज्यादा है, बट इससे इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपकी height around five point two से ऊपर है, आप तो दोनों बाइक को कंफर्टेबल राइड कर सकते हो। आर एस टू हंड्रेड का कर्व वेट ज्यादा है, वो वन डबल सिक्स के जी की है, एन एस टू हंड्रेड एक सौ छप्पन किलो की, मतलब एन एस टू हंड्रेड दस किलो सीधा सीधा लाइट वेट है as compare to R S two hundred. N S two hundred की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ट्वेल्व लीटर की है, आर एस टू हंड्रेड की अराउंड तेरह लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं दोनों बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में, यानी कि इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे भी आपको दोनों बाइक में कोई डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले आप बाइक की की देख लीजिए, कुछ इस टाइप की की आपको मिलेगी। दोस्तों दोनों ही बाइक में आप लोगों को एनालॉग विद डिजिटल मीटर देखने को मिल जाता है और दोनों बाइक में फीचर्स भी आप लोगों को सेम देखने को मिलेंगे, जैसे कि speedometer, tachometer, trip meter, odometer, coolant temperature, clock, A B S light, fuel gauge, low fuel warning light, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, engine check indicator, rear limiter indicator, even आपको बाइक में फ्यूल रिजर्व इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे भी आपको दोनों बाइक में कोई डिफरेंसेस नहीं मिलता। अब दोस्तों आप लोग बोलेंगे कि भाई दोनों बाइक का कंपैरिजन तो हो गया, अब आप ये तो बता दो दोनों में कौन सी खरीदना है। Don't worry, मैं आपको समझाऊंगा। देखिए दोनों बाइक का अगर आप कंपैरिजन करते हो तो यहाँ पे यही निकल के आता है कि R S two hundred looking wise बहुत ज़्यादा बेटर है as compare to N S two hundred, लेकिन एन एस टू हंड्रेड का प्राइस काफ़ी कम है as compare to R S two hundred. पहली बात, अगर आपका बजट कम है तो go for N S two hundred, लेकिन मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अगर आपका बजट है तो फिर आपको आर एस के साथ में जाना चाहिए। अगर बजट नहीं है तो ही एन एस के साथ जाना, नहीं तो फिर आप आर एस के साथ जा सकते हो। बाकी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को अब दोनों बाइक में कौन सी ज़्यादा बेहतर लगी। सो उम्मीद करते हैं आपको छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों अच्छी लगी और अच्छी लगी लाइक करना, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।